मा आवास समान मानवी यह मुल्यों छे जाएगा लेकिन हमारी बातों का यह सिलसला आगे भी इसी तरह जारी रहेगा आने वाले वर्ष में हम और नई नई बाते करेंगे नए अनुभव शायर करेंगे आप सब को 2018 की अनेक अनेक शुब कामना है अभी पिछले दिनों 25 दिसंबर को विश्व भर में क्रिस्मस का त्योहार धूम धाम से बनाया गया भारत में भी लोगों ने काफी उत्सां से इस त्योहार को बनाया क्रिस्मस के अवसर पर हम सब इसा मसी की महान शिक्षाओं को याद करते हैं और इसा मसी ने सबसे ज़्यादा जिस बात पर बल दिया था वह ता सेवा भाव सेवा की भावना का सार हम बाइबल में भी देखते हैं यह दिखाता है कि सेवा का मात में क्या है विश्व की कोई भी जाती होगी धर्म होगा परंपरा होगी रंग होगे लेकिन सेवा भाव यह मानविय मुल्यों का एक अनमोल पहचान के रूप में है हमारे देश में निसकाम कर्म की बात होती है यानि ऐसी सेवा जिसमें कोई अपेक्षा न हो हमारी यहां तो कहा गया है सेवा परमो धर्म होग जीव सेवा ही सीव सेवा और गुर्देव रामकृष्ण परमोंस तो कहते थे सीव भाव से जीव सेवा करें याने पूरे विश्व में ये सारे समान मानुए मुल्य है आए हम मांपूरुष्व का स्मरण करते हुए पवित्र दिवस्व की याद करते हुए हमारी इस महान मुल्य परमपरा को नई चेतना दें नई ओर्जा दें और खुद भी उसे जीने का प्रयास करें मेरे प्यारे देश वास्यों यह वर्ष गुरु गोविन सींजी का तिनसो पचासवा प्रकासपरवका भी वर्ष था गुरु गोविन सींजी का साहस और त्याग से भरा असाधर जीवन हम सभी के लिए रिना का श्रोध है गुरु गोविन सींजी ने महान जीवन मुल्यों का उपदेश दिया और उनी मुल्यों के आधार पर उन्होंने अपना जीवन जीया भी एक गुरु कभी धार्षनीक भान योद्धा गुरु गोविन सीजी ने इन स्वभी भूमी काओं में लोगों को प्लेरीत करने का काम किया उन्होंने उत्पिडन और अन्या के विरुद लड़ाय लड़ी लोगों को जाती और धर्म के बंधनों को तोड़ने की शिक्षा दी इन प्रयासों में उन्हें व्यक्तिके तुमसे बहुत कुछ गवाना भी पड़ा लेकिन उन्होंने का भीवी देश की भावना को जगा नह ही कि मैं इस वर्स के शुरुवात में गुरु गोविन सींजी की तिन सो पचास फी जैंतिक एवसर पर पत्ना साहिब में आयोजित प्रकास ओत्सों में शामिल हुआ आईए हम सब संकल्प लें और गुरु गोविन सींजी की महाम स्विक्षा और उनके प्रेणादाई जीवन को ढालने का प्रयास करें एक जनवरी 2018 याने कल मेरी दुरुष्टी से कल का दिन एक स्पेशल दिवस है आपको भी आश्यरे होता होगा नया वर्स आता रहता है एक जनवरी भी हर वर्स आती है लेकिन जब स्पेशल की बात करता हूं तो सच मुच में मैं कहता हूं क जो लोग वर्स 2000 या उसके बात जन्मे हैं यानी 21 सदी में जिन्हों ने जन्म लिया है वे एक जनवरी 2018 से एलिजिबल वोटर्स बनना शुरू हो जाएंगे भारतिय लोकतंत्र 21 सदी के वोटर्स का न्यू इंडिया वोटर्स का स्वागत करता है मैं हमारे इन विवाओं को बधाई देता हूं और सभी से अग्रह करता हूं कि आप स्वयम को वोटर के रूप में रिजिस्टर करें पुरा हिंदुस्तान आपको 21 सदी के वोटर के होगे आपका वोट न्यू इंडिया का अधार बनेगा वोट की शक्ति लोकतंत्र के में सबसे बड़ी शक्ति हैं लाखों लोगों के जीवन में सकारात्पक परिवर्तन लाने के लिए वोट सबसे प्रभावी साधन है आप केवल मत देने के अधिकारी नहीं बन रहे हैं आ आप 21 सदी के भारत कैसा हो 21 सदी के भारत के आपके सपने क्या हो आप भी तो भारत के 21 सदी के निर्माता बन सकते हैं और इसकी शुरुवात एक जन्वरी से विशेश रुप से हो रही है और आज अपनी इस मन की बात में मैं 18 से 25 वर्ष के उर्जा और संकल्ब से भरे हमारी यशेश वी युवाओं से बात करना चाहता हूँ मैं इने न्यू इंडिया यूथ मानता हूँ न्यू इंडिया यूथ का मतलब होता है उमंग, उत्सा और उर्जा मेरा विश्वास है कि हमारे इन उर्जावान युवाओं के कौशर और ताकत से ही हमारा न्यू इंडिया का सपना सच होगा जब हम नए भारत की बात करते हैं तो नया भारत जो जातिवाद, संप्रदायवाद, आतंगवाद, प्रष्टाचार के जैर से मुक्त हो गंद की और गरीवी से मुक्त हो, न्यू इंडिया जहां सभी के लिए समान अवसर हो, जहां सभी के आशा अकांशाय पूरी हो, नया भारत जहां शान्ती एकता और सद्भावनाई हमारा गाइडिंग फोर्स हो मेरा यह न्यू इंडिया यूथ आगे आएं, और मन्थन करें कि कैसे बनेगा न्यू इंडिया, वो अपने लिए भी एक मार्क तै करें, जिन से वो जुड़ा हुआ हैं उनको भी जोड़ें, और कारवा बढ़ता चलें, आप भी आगे बढ़ें, देश भी आगे बढ़ें अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तो मुझे एक विचारा आया कि क्या हम भारत के हर जिले में एक मोख पर्लामेंट आयोजित कर सकते हैं, जहां ये 18-25 वर्ष के युवा मिल बैट करके न्यू इंडिया पर मन्थन करें, रास्ते खोजें, योजनाय बनाएं, कैसे ह हम हमारे संकल्पों को 2022 से पहले सिद्ध करेंगे, कैसे हम एक ऐसे भारत का निर्मान कर सकते हैं, जिसका सपना हमारे स्वतांत दस्यनानियों ने देखा था, मात्मा गांधी ने आज हदी के अंदोलन को जन अंदोलन बना दिया था, मेरे नवजवान साथियों, समय की मांग है कि हम भी 21 सदी के भव्य दिव्य भारत के लिए एक जनांदोलन खड़ा करें, विकास का जनांदोलन, प्रगती का जनांदोलन, सामर्थमान शक्तिशारी भारत का जनांदोलन, मैं चाहता हूं कि 15 अगस के आसपास दिल्ली में एक मोग पर्लमेंट का आयोजन हो, जहां प निर्मान किया जा सकता है, संकल्प से सिद्धी कैसे प्राप्त की जा सकती है, आज व्याओं के लिए धेर सारे नए अवसर पैदा हुए है, स्किल डेवलप्मेंट से लेकर कि इनोवेशन और एंटर्परिनर्शिप्स में हमारी वह आ आ गया रहे हैं, और सफल हो रहे हैं, मैं चाहूंगा कि इन सारे अवसरों की योजनाओं की जानकारी इस न्यू इंडिया यूद को एक जब कैसे मिले, और इस बारे में कोई एक ऐसी ववस्ता खड़ी की जाए, ताकि अठार वर्स का होते ही, उसे इस दुनिया के बारे में, इन सारी चीज़ों के बारे में पॉजिटिविटी के महत्व के बारे में बात की थी, मुझे संस्क्रित का एक श्लोग याद आ रहा है, उत्सा हो बलवान आरिया, नास्ति उत्साहन परम बलम, सोत व साहश्य लोकेशू नग पीचित अपी दुर्भलभम। इसका मतलब होता है, उत्सा से भरा एक व्यक्त अत्यनत बलशाली होता है, क्योंकि उत्साह से बढ़कर कुछ नहीं होता, पॉजिटिविटी और उत्साह से भरे व्यक्ति के लिए कुछ भी असंभाव नहीं, अंगरीजी में भी लोग कहते हैं, पैसिमिजम लीड्स टू विकनेश, आप्टिमिजम टू पावर, मैंने प पॉजिटिव मोमेंट शेर करें, और दो हजार अक्षा का स्वागत एक पॉजिटिव एट्मोस्पेर में करें, मुझे बहुत खुशी हुई कि भारी संख्या में लोगों ने सोचल मीडिया प्लेटफॉर्म, माइगाव और नरदर मोदी एप पर बहुत ही पॉजिटिव अपने अनुभव शेर किये, पॉजिटिव इंडिया हैस्टेक के साथ लाखों ट्वीट्स किये गए, जिसकी पहुंच करीब करीब डेड़ सो करोड से भी अधिक लोगों तक पहुंची, एक तरह से पॉजिटिवीटी का जो संचार भारत से आरम हुआ, वह विश्व भर म में फैला, जो ट्वीट्स और रिस्पोंस आये, वह सच मुच में इंस्पारी थे, एक सुखद अनुभव था, कुछ दर्श वासियों ने इस वर्ष के उन घटना क्रमों को साजा किया, जिनका उनके मन पर विशेष प्रभाव पड़ा, सकारात्मक प्रभाव पड़ा, कु जो मुझे पड़ी असानी से मिल गया, और मेरी बेटी की बढ़ाई चालू रही. मेरा नाम दिपास ओजा, मौला शागान कर जिला सारंपूर उच्तर प्रभेश करने वासियों, दो गचनाए हैं, जो हमारे भार्षिय चैनिकों के से द्वारा, एक तो पाकिस्तान में उनके द्वारा सी देवी सजितर स्प्राइक, जिससे की आतनवार के जांचिक साट से उनको ने इसको नाभूर कर दिया जा, और साथ में साथ हमारे भार्षिय सेंगों का दोखला में जो प्राग्रम देखने को मिला वो अतुनी है, मेरा नम सतीफ मेवानी है, हमारे इलाके में पानी की समझ साथी, पिसे 40 साल से हमार्मी के पाइपलाइन पर निरुबर रोगा हैं, जिन से कई लोगों के जीवन में सकारातपक बल्लाव आ रहा है, वास्तों में यही तो न्यू इंडिया है, जिसका हम सब मिलकर निर्मान कर रहे हैं, आए इनी छोटी-छोटी खुशियों के साथ हम नव वर्ष में प्रवेश करें, नव वर्ष की शुरुआत करें, औ और पॉजिटिव इंडिया से प्रोग्रिसिव इंडिया के दिशा में मजबूत कदम बढ़ाएं, जब हम सब पॉजिटिविटी की बात करते हैं, तो मुझे भी एक बात सैर करने का मन करता है, हाल ही में मुझे कश्मीर के प्रसासनिक सेवा के टॉपर अंजुम बशिर खा खटक की प्रेणादाई कहानी के बारे में पता चला, उन्होंने आतंगवाद और घ्रना के दाउंस से बहार निकल कर कश्मीर अडिनिस्टेटिव सर्वीस की परिक्षा में टॉप किया है, आप यह जानकर कि हरान है जाएंगे कि 1990 में आतंगवादियों ने उनके पैत्रु और इतनी हिंसा का वातावरन दिल में नकारात्मक और कड़वाद पैदा करने के लिए काफी था, पर अंजूम ने ऐसा नहीं होनी दिया, उन्होंने कभी आशा नहीं छोड़ी, उन्होंने अपने लिए एक अलग रास्ता चुना, जंता की सेवा का रास्ता, वो विपरीत ह चालत से उबर कर बाहर आए और सभलता कि अपनी कहानी खुद लिखी, आज वो सिर्फ जम्मू और कश्मीर के ही नहीं, बलकि पुरे देश की युवाओं के लिए प्रेना बन गए है, अंजूम ने थाबित कर दिया है कि हालात कितने ही खराब क्यों नहों, सकारात पकारिय के दोरा निराशा के बादलों को भी दवस्त किया जा सकता है, अग भी पिछले हपते ही मुझे जम्मू कश्मीर की कुछ बेटियों से मिलने कावसर मिला, उनमें जो जज़बा था, जो उत्सा था, जो सपने थे, और जब मैं उनसे सुन रहा था, वो जीवन में कैसे कैसे प्रगदी करना चाहती है, और कितनी आशा भरी जिन्दगी वाले लोग थे, उनसे मैंने बाते कि कहीं निराशा का नमों निशान नहीं था, उत्सा था, उमंग था, उर्जा थी, सपने थे, संकल्प थे, उन बेटियों से जितना समय मैंने बिताया, मुझे भी प्रेड़ा मिली, और यही तो देश की ताकत है, यही तो मेरे युवा है, यही तो मेरे देश का भविश्य है, मेरे प्यारे देशवासियों, हमारे देश के ही नहीं, जब भी कभी विश्व के प्रसिद्ध धार्मिक स्तलों के चर्चा होती है, तो केरल के सबरी माला मंदीर की बात होन स्रध्धालू यहां आते हैं जहां इतनी भारी संख्या में स्रध्धालू आते हो जिस स्थान का इतना बड़ा महात्मर हो वहां स्वच्छता बनाये रखना कितनी बड़ी चुनावती हो सकती हैं और विशेश कर उस जगह पर जो पहड़ियों और जंगलों के बीश्थीत हो लेकिन इस समस्या को भी समस्कार में कैसे बर्ला जा सकता है समस्या में से उभरने का रास्ता कैसे खोजा जा सकता है और जन्भागीदारी की इतिकाय थाकत होती है यह अपने आप में सब्रिमाला मंदीर एक उधार्ण के तौर पर है पी बीजियन नाम के एक पुलिस अफसर ने पुन्यम पुंकावनम एक प्रोग्राम शुरू किया और उस प्रोग्राम के तहट स्वच्चता के लिए जागरुकता का एक स्वहिच्छे का भ्यान शुरू किया और एक ऐसी प्रंपरा बना दी कि जो भी यात्री आते हैं उनक तक कि वो स्वच्चता के कारकम में कोई शारिक स्रम न करते हो इस अभ्यान में न कोई बड़ा होता है न कोई छोटा होता है हर यात्री भगवान की पूजा का ही भाग समझ करके कुछ ने कुछ समय स्वच्चता के लिए करता है काम करता है गंध की हटा के लिए काम करता है हर सुबह यहां पाई का द्रश्य बड़ा जभूत होता है और सारे तिर्थियात्री इसमें जुड़ जाते हैं कितनी बड़ी सेलिब्रिटी क्यों नहों कितना ही बड़ा धनी व्यक्ति क्यों नहों कितना ही बड़ा अफसर क्यों नहों हर कोई एक सामान्य यात्री के तौर पर इस पुन्यम पुंकावनम कारकम का हिस्सा बन जाते हैं, सफाई को करके ही आगे बढ़ते हैं। हम देशवाश्यों के लिए ऐसे कई उदार्ण हैं। सबरी माला में इतना आगे बढ़ा हुआ है स्वच्था भियान और उसमें पुन्यम पुंकावनम यह हर यात्री के यात्रा का हिसा बन जाता है। वहां कठोर वृत के साथ स्वच्थता का कठोर संकल भी साथ साथ चलता है। मेरे प्यारे देश वांचियों दो अक्तूबर 2014 पुझ्य बापु की जन्म जैन्ती पर हम सब ने संकल्प किया है। कि पुझ्य बापु का जो अधूरा काम है यानि कि स्वच्च भारत गंदकी से मुक्त भारत पुझ्य बापु जीवन भर इस काम के लिए जूशते रहें कोशिश भी करते रहें। और हम सब ने ताय किया कि जब पुझ्य बापु की 150 वी जैन्ती हो तो उन्हें हम उनके सपनों का भारत स्वच्च भारत देने की दिशा में कुछ न कुछ करें। स्वच्चता की दिशा में देश भर में व्यापक स्तर पर प्यास हो रहा है। ग्रामे ने वं सहरीक शेत्रों में व्यापक जन्भागीदारी से भी परिवर्तन नजर आने लगा है। सहरीक शेत्रों में स्वच्चता के स्तर की उपलग्धियों का आकलन करने के लिए आगामी 4 जन्वरी से 10 मार्ट 2018 के बीच दुनिया का सबसे बड़ा सर्वे स्वच्चर सर्वेक्षन 2018 किया जाएगा। यह सर्वे 4000 से भी अधिक शहरों में लगबग 44 करोड आबादी में किया जाएगा। इस सर्वे में जिन तक्थों का आकलन किया जाएगा उनमें हैं शहरों में खुले में सोच से मुक्ती, कुडे का कलेक्शन, कुडे को उठा कर ले जाने के लिए परिवहन की व्यवस्ता, वैज्यानिक तरीके से कुडे की प्रोसेसिंग, बिहेवरल चेंज के लिए किये जा रहे प्रयास, कपसिटी बिलिंग और स्वच्था के लिए गए इनोवेटिव प्रयास और इस काम के लिए जनभागिदारी हैं। इस सर्वे के दवरान अलग-अलग दल जाकर के शहरों का इंस्पेक्शन करेंगे, नागरिकों से बात करके उनकी प्रतिक्या लेंगे, स्वच्थता एप के उप्योग का तता विभीन प्रकार के सेवा स्थरों में सुधार का एनालिसिस करेंगे, इसमें यह भी देखा जा आएगा कि क्या ऐसी साई ववस्ता सहरों के द्वारा बनाई गई हैं, जिस से सहर की स्वच्थता एक जन जन का स्वभाव बने, शहर का स्वभाव बन जाए, स्वच्थता स्लिप सरकार कर ऐसा नहीं हर नागरिक एभम नागरिक संगटरनों की भी बहुत बड़ी हैं, और मेरी हर नागरिक से अपील है कि वे आने वाले दिनों में जो स्वच्थता सर्वे होने वाला है, उसमें बड़ चरकर के भाग लें, और आपका शहर पीछे न रह जाए, आपका गली, महला पीछे न रह जाए, इसका बिड़ा उठाए, मुझे पुरा विश्वास ह है कि घर से सुखा कुड़ा और गीला कुड़ा अलग-अलग करके नीले और हरे डस्मिन का उप्योग अब तो आपके आदत बनी गई होगी, कुड़े के लिए रिडियूस, रियूस और रिसाइकल का सिधान बहुत कारगर हता है, जब शहरों की रैंकिंग इस सर्वे के अधीक आबादिका है, तो पुरे देश के रैंकिंग में और एक लाग से कम आबादिका है, तो ख्षेती रैंकिंग में उचे से उचा स्थान प्रप्त करें, यह आपका सपना होना चाहिए, आपका प्रयास होना चाहिए, चार जनवरी से 10 मार्च 2018, इस बीच होने वाले स् तो सता कि इस healthy competition में आप कहीं पीछर न जाएं, यह हर नगर में एक सारवजनिक चर्चा का विशे बनना चाहिए, और आप सब का सपना होना चाहिए, हमारा शहर, हमारा प्रयास, हमारी प्रगती, देश के प्रगती, आईए, इस संकल्प के साथ हम सब फिर से एक बार, पु कुछ बात ऐसी होती हैं, जो दिखने में बहुत छोटी लगती हैं, लेकिन एक समाज के रूप में हमारी पहचान पर दूर दूर तक प्रभाव डालती रहती हैं, आज मन की बात के इस कारकम के मार्दम से, मैं आपके साथ ऐसी एक बात शेयर करना चाहता हूँ, हमारी जान चाह सकती हैं, जब मैंने इसकी बारे में पहली बार सुना, तो मैंने सोचा कि ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसे नियम किसने बनाए होगे, कि डिस्क्रिमिनेशन क्यों, और मैं जब उसकी गहराई में गया, तो महरान हो गया, आज हैदी के सतर साल के बात भी ये रिस्ट्रिक्शन लगाने वाले हमी लोग थे, दसकों से मुस्लिम महलाओं के साथ अन्याय हो रहा था, लेकिन कोई चर्चा ही नहीं थी, यहां तक कि कई इस्लामी देशों में भी ये नियम नहीं है, लेकिन भारत में मुस्लिम महलाओं को ये अथिकार प्राप्त नहीं था, और मुझे खु करके रिस्रिक्षन को हमने हटा दिया आज मुस्लिम महलाएं महरम के बिना हज के लिए जा सकती हैं और मुझे खुशी है कि इस बाहर लगबक तेरा सो मुस्लिम महलाएं महरम के बिना हज जाने के लिए अपलाई कर चुकी है और देश के अलग-अलग भागों से केरल से लेकर के उत्तर तक महलाओं ने बढ़ चड़ करके हज यात्रा करने की इच्छा जाहिर की है अलपसंखेक मामलों के मंत्राले को मैंने सुझाव दि सिस्टिम है लेकिन मैं चाहूंगा कि अकेली महलाओं को इस लौटरी सिस्टिम से बाहर रखा जाए और उनको स्पेशल कटेगरी में अउसर दिया जाए मैं पूरे विश्वां से कहता हूं और यह मेरी द्रड मानेता है कि भारत की विकास यात्रा हमारी नारी शक्ति के बल पर उनकी प्रतिभागे भरों से आगे बढ़ी हैं और आगे बढ़ती रहेगी हमारा नेरंतर प्रयास होना चाहिए कि हमारी महिनाओं को भी पूरूषों के बराबर समान अधिकार मिले समान आउसर मिले ताकि वे भी प्रगतिके मार्क पर एक साथ आगे बढ़ सके मेरे प्यारे देश्वासियों 26 जन्वरी हमारे लिए एक इतिहासिक परवा है लेकिन इस वर्ष 26 जन्वरी 2018 का दिन विशेश रुप से याद रखा जाएगा इस वर्ष गणतंत्र दिवस समारों के लिए सभी दस आश्यान दिनेता मुख्य अतिति के रूप में भारत आएंगे गणतंत्र दिवस पर इस बार एक नहीं बलकि दस मुख्य अतिति होंगे ऐसा भारत के इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ है 2017 आश्यान के देश और भारत दोनों के लिए खास रहा है आश्यान ने 2017 में अपने 50 वर्ष पूरे किये और 2017 में ही आश्यान के साथ भारत की साजेदारी के 25 वर्ष भी पूरे हुई 26 जनवरी को विश्व के 10 देशों के इन महान नेताओं का एक साथ सरीखोना हम सभी भारतियों के लिए गर्वकी बारत है पैरे देश वाकशियों यह त्योहरों का सीजन है वैसे तो हमारा देश एक प्रकार से त्योहरों का देश है शाहिद ही कोई दिवस ऐसा होगा जिसके नाम को त्योहर न लिखा गया हो अभी हम सभी ने क्रिश्मस बनाया है और आगे नया वर्ष आने वाला है आने वाला नव वर्ष आप सभी के लिए धेरो खुशियां सुख और समुरुद्धी लेकर के आए हम सब नए जोश, नए उत्सा, नए उमंग और नए संकल्प के साथ आगे बढ़ें, देश को भी आगे बढ़ाएं जन्वेरी का महिना सुरिय के उत्रायन होने का काल है और इसी महिने में मकर संक्रांती मनाई जाती है यह प्रकृती से जुड़ा पर्व है, वैसे तो हमारा हर पर्व किसी न किसी रूप में प्रकृती से जुड़ा हुआ है लेकिन विवीदिताओं से भरी हमारी संस्क्रूती में प्रकृती की इस अध्भूत गटना को अलग-अलग रूप में मनाने की प्रथा भी है पंजाब और उत्तर भारत में लोडी का आनद होता है तो यूपी बिहार में खीचडी और तिला संक्रांती की प्रतिक्षा रहती हैं राजस्तान में संक्रांत का है असम में माग भी हूँ या तमिल नाडु में पॉंगल ये सभी त्योहार अपने आप में विशेष है और इनका अपना अपना महत्वा है इस सभी त्योहार प्याया 13 से 17 जन्वरी के बीच में मनाए जाते हैं इन सभी त्योहारों के नाम अलग-अलग लेकिन इनका मुल्य तत्व एकी है प्रकृती और कृसी से जुड़ाव सभी देशवाशियों को इन त्योहार की बहुत बहुत शुब कामना है एक बार फिर से आप सभी को नववर्ष 2018 की धेरों शुब कामना है बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे देशवाशियों 2018 में फिर से बात करेंगे धन्यवाद